पवन और खेसारी का जब विवाद हुआ था तब हमने आपसे शुरू में ही कहा था कि ये विवाद बड़ा ही लंबा चलेगा और अब इसमें एक और चीज़ जुड़ गई है। हाल ही में समर सिंह ने एक YouTube चैनल को इंटरव्यू दिया है, जहां पर भाई उन्होंने बड़ी तलखी के साथ खेसारी लाल यादव का विरोध किया है और अपनी बातें साफ-साफ रखी है। यहाँ पर रिपोर्टर ने उनसे कई सवाल दागे और जिस पर उन्होंने बड़े बेबाकी से उनके जवाब दिए हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि क्या-क्या समर सिंह से पूछा गया और समर सिंह ने जवाब क्या दिया। आपको बता दें, डेढ़ सौ लोगों के सवाल को लेकर पूछा गया कि आप डेढ़ सौ लोगों को लेकर खेसारी के शूटिंग स्पॉट पर पहुंच गए थे उन्हें मारने के लिए। तब इस पर समर सिंह ने कहा था कि डेढ़ सौ तो बहुत कम है, मुझे चाहने वालों की कमी नहीं है। और यहाँ पर आगे बात करते हुए समर सिंह ये कहते हैं, औकात की बात मत कीजिए, औकात पर अगर लोग उतरेंगे तो शायद नापना मुश्किल हो जाएगा। फिर आगे ये कहते हैं समर सिंह कि सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ, सात सौ मिलियन आजकल हर एक कलाकार के सॉन्ग जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ इन्हीं के सॉन्ग बज रहे हैं। इस पर आगे बोलते हुए समर सिंह फिर खेसारी लाल यादव पर सवाल उठाते हैं कि क्या जहां पर मैं डेढ़ सौ आदमी लेकर गया था वहां पर उनका एक भी कैमरा टूटा, एक भी व्यक्ति को नुकसान पहुंचा, किसी को कुछ हुआ? कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ अफवाह फैलाई गई थी और कुछ सामने आया, कुछ भी सामने नहीं आया। समर सिंह ने अपनी बात को रखते हुए ये भी कहा कि कई कलाकारों को खेसारी लाल यादव ने नीचा दिखाया है और कई कलाकारों को वो छोटा कहते हैं। अपनी बारी आती है तो फिर क्यों बात बात पर लाइव आकर रोते हैं। कोई ऐसा कलाकार तो नहीं है जो बात बात पर लाइव आता है, बात बात पर रोने लगता है। ये खेसारी ही कर सकते हैं, कोई और नहीं कर सकता है। समर सिंह यहाँ ये कहते हैं कि मार्केट में सिर्फ खेसारी के ही गाने नहीं, सभी के गाने बजते हैं। तो समर सिंह के इस इंटरव्यू, बेबाक इंटरव्यू के बारे में आप क्या कहेंगे? उनके इस तेवर को देखकर ये लग रहा है कि वो खेसारी लाल यादव के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।